बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री शुक्रवार यानी कि 24 नवंबर को कानपुर के अशोक नगर पहुंचे। पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री की झलक पाने के लिए हजारों भक्त यहां पर जमा हो गए। पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री श्री बालाजी सेवा समिति के संस्थापक सुनील शुक्ला के निवास पर पहुंचे। इस दौरान शहरवासियों ने जगह जगह पुष्प वर्षा कर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री का स्वागत किया।
जब दूसरे ग्रुप का ब्लड नहीं अंदर जा सकता तो हम दूसरे मजहब की तरफ क्यों?
इस दौरान उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि जब दूसरे ब्लड ग्रुप का ब्लड अंदर नहीं जा सकता तो हम दूसरे मजहब की तरफ क्यों ताकें। जब वो नहीं बदल सकता तो हमको मजहब क्यों बदलना। इसलिए हम सब हिंदू एक हैं, नफरत नहीं प्रेम के आदी हैं और गर्व से कहते हैं कि हम हिंदूवादी हैं।
नफरत नहीं, हम प्रेम के आदी हैं, पर गर्व से कहते हैं हम हिंदुत्ववादी हैं। सीताराम साधु जी, अब बागेश्वर बालाजी आइयो तुमने
उन्होंने कहा कि आप सभी बागेश्वर बालाजी आइए, आपको निमंत्रण है, हमारा न्योता है, निमंत्रण स्वीकार करो और 1 मार्च से 8 मार्च तक वहां यज्ञ है। बागेश्वर धाम पर 151 कन्याओं का विवाह है तो सबको निमंत्रण है, पूरे कानपुर को। सब लोग हंसते रहा करो और हंसाया करो।
प्रेम पूर्वक रहियो, हंसी खुशी से रहियो, हंसा करो, हंसाया करो। बागेश्वर धाम अपने बाप का घर है, आया जाया करो।
कानपुर के अशोकनगर में समाजसेवी के घर आए बागेश्वर धाम के पंडित धीरेन्द्र शास्त्री ने कहा कि हम सब हिंदू एक हो चाहे पंथ अनेक हो, भारत हिंदू राष्ट्र तभी बनेगा जब सब हिंदू एक होंगे। वहीं राहुल गांधी द्वारा पीएम पर टिप्पणी करने के मामले पर कहा कि राजनेता और राजनीति पर हम कोई टिप्पणी नहीं करते। रामायण और रामचरितमानस न पढ़ाए जाने पर कहा कि ये विरोध करने वाले रावण के खानदान के हैं, इनकी ठटरी बांधो। हिंदुओं के देश में रामायण नहीं पढ़ाई जाएगी। हिंदुस्तान में राम के राष्ट्र में अगर रामचरितमानस नहीं पढ़ाई जाएगी तो क्या पाकिस्तान में पढ़ाई जाएगी?
भारत की बात रोहित सिंह सावल के साथ सिर्फ एबीपी न्यूज पर।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।